चमशेट पूर से श्रद्धा हमारे साथ जुड़ी है, स्वागत है आपका अलो नमस्कार मुझे जाना है, मुझे पुरी स्पाइन में प्राब्लम होती है बस डले के चारो तरब्बी तरब्बी स्वेलिंग आ गई है दोनों जरा बाएं और दाने, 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 तरब्बी स्वेलिंग है अभी क्या दवाई लेनी चाहिए बेता कैसी, कितनी उमर है आपकी मेरी अभी चालिस है, और यह मुझे जो साथ सर पहले सी हुआ हुआ है ठीक है अच्छो देखिए आपके गले के लिए एक हिलाज है कि आपको पांच बार दिन में गरम पानी पीना है और उसमें गरम पानी करेंगे ना तो उसमें आदा चमच सौट और आदा चमच धनिया और एक चुटकी इसमें मिलाना है खाने वाला नमक दो गिलास पानी में उबा लिए इतना उबा लिए कि एक गिलास रह जाए जलते जलते और पर गरम गरम पीज़े जो चुस्कियां लेके तो गले का इलाज हो जागा अब स्पाइन की प्राबलम की दुनिया की एक अच्छी रो मैटेरियल मैं बताता हूँ मिलेगी मुश्किल से नकली मत लेना असली लेना गौन सिया यानि काला गौन काला गौन आप सो ग्राम भी खरीद लेंगे तो उसके खतम होते होते आपका ठीक होना मुमकिन है लेकिन इसकी खुराग बहुत जरासी है और दस बारा रुपे की एक दिन की इसकी दवा है अगर असली मिल जाए तो दस बारा रुपे एक दिन में खर्च कर सकता है शायद हर आदमी आप भी उसे हासिल करने कोश़् कीजिए आदा गिराम सुबा आदा गिराम शाम इसको खाईए और आप देखें कि ये सो दो सो गिराम खतम होते होते आप पहले जैसी हो गई तो मुझे अमीद है आपको फाइदा मुम्किन है चलिए नेक्स्ट कॉलर है दिल्ली से मनी राम हमारे साथ स्वागत है आपका अर्वागत हालो हालो हान जी सवाल कीजी हाली मैडम मैंने कल जी फॉन करा था जी जी मैंने आपको बताया था जी क्या बताया था आपको उन्होंने बोला था आजड़क लग्तन और क्या करते हैं जैतून का सिरका और नीभू यह मेरे नशे ब्लॉफ हो रही है उसके लिए बताया था उन्होंने तो मैं वहाँ पर पता करके आया जहां पर मिलता है हमारे यह एक वैद है वैद उनके वहाँ जाके पता करके आया था मैं वो वो कह रहे है कि भी सिरका तो नी आता जैतून का चा ठीक है जो दिक गौर से सुनिये मेरी बात हर वैद हर हकीम आपको कुछ ना कुछ बोलेगा फिर आप पर परिशान होंगे जात उनका सिरका आता है और यह आपको हासिल करना है कहीं नी मिले तो हमारे पास भी मिल सकता है थोड़ा वेट करना पड़ेगा हफता दो हफता लगेंगे आप तक पहुचने में और किसी से बनी बनाई दवाई ने लेना आपको खुद बनानी है यह शर्त है और बाकी चीज़ां तो आपको मिलेंगी लीबू लेसन अद्रक यह तो सब कोई मिलती है इसका जूस निकाल लीज़े यह इसकी बनी बनाई दवा भी आती है और वो है सीरप एच केर एच मतलब हार्ट यह खास तरप हार्ट के लिए यह दिमाग के मरस के लिए जिए ब्लॉकिज हो जाते हैं हार्ट ब्लॉकिज हो जाते हैं, या कॉलिस्टॉल हो जाता है, उसके लिए होती है तो ये आप खुद भी बना सकते हैं, ये बी ले सकते हैं, आपको फाइदा मुम्किन है मेरी बात गोर से सुना कर ये, आपका वक्त जाया होता है बार बार फोन करने में, तो ये आप खुद बना सकते हैं, जैतुन का सिर्का मैं दारीच से बता रहा हूं मिलता है, कहीं नहीं मिले तो हमारे पास तो मिलता है, क्योंकि ये जैतुन यहां पैदा नहीं होता, तो नेक्स्ट कॉलर है गोपाल मुंबई से हमारे साथ स्वागत है गोपाल आपका अलो हां जी सवाल केजिए असलाम अलेकम जी आदाब अलो जी गोपाल मेरे लड़की है रेखा गुपता करके 40 साल उमर है जी हम सुन रहे हैं आप बता है स्वाथ नेदे में तकलिव हो जाती है अचा कोई स्वाणोग्राफी बगएरा करा लिया आपने? शॉनोग्राफी में तो कुछ मैं आ हारह रहा है ठीक है फिर बहुत अच्छा है तब मैं एक लुसका बताता हूँ और बच्ची के अगर पत्री नहीं है तो बहुत अच्छा है पत्री तो नहीं है तो बहुत अच्छा है के पत्री नहीं है अनिमाल फैट बंद कर दे और देखिए साफ धनिया साफ धनिया साट साट यह नहीं अद्रक का जो पौडर होता है और सौट कहते है और अलसी सौफ धनिया सौट अलसी और कलोंजी का नमक एक वो आता है एस्टेक कलोंजी का उसको हम आसान जबान में कलोंजी का नमक कहते हैं इन सब को सो सो गिराम लेकर पौडर बनाएं और तीन तीन गिराम दिन में खाने से पहले पानी के साथ इनको दीजे और एक दिन में पांच बार इने गरम पानी पीना है यह अगर करते हैं तो बहुत जल्दी बच्ची का ठीक होना मुम्किन है तो चलिए आपकी बच्ची जो है वो बहुत अच्छी हो जाएगे लेकिन जो अभी आपे नुस्के हकीम साहब ने विश्वास के साथ इस कारक्रम में कॉल किया है तो उसी विश्वास के साथ आपको यह नुस्के भी अपनाने होंगे तब ही देखिएगा आपको लाभी लाभ जरूर मिलेगा दर्श को इवा फिर से बताना चाहूंगी जुतनी भी रॉ माटीरियल आप सभी को हकीम साहब बताते हैं आप मार्किट में जाके भी उन्हें प्राप्त कर सकते हैं अगर असली नकली में पहचान नहीं कर पा रही है या कोई रॉ माटीरियल आपको नहीं मिल पा रहा है तो आप हमारी कंपनी यानि कि हकीम साहब की कंपनी से आप उन्हें मंगवा सकते हैं लेकिन मैं आपका नाम क्या ऐ आपका लाली है चलिए ठीक है अब लाली अश्ली पैषैन तो आप ही है। सीदा बीमारी के बारे में बात कर रही है ऐसी पेशेंट होते हैं जो सही जरुरत मन्द होते हैं लाली देखो आप अगर ठीक होना चाहते हो तो आपके घर में ये वेस्टेन टॉयलेट जरूर होना चाहिए और एक गौंद आता है गौंसिया हम कहते हैं और इसे काला गौंद भी कहा जाता है ये असली हासिल करिए असली ही मिलना चाहिए और अदा ग्राम सुबा अदा ग्राम शाम पानी से ये बगए चर्बी के दूस से और आप अगर रईस हैं तो जूस से ये कभी दूद कभी पानी कभी जूस इस्तमाल करें आपको बहुत जल्द फाइदा होना मुम्किन है बिल्कुल हकीम साब जैसे कि आब बात करते हैं गौन सिया की गौन मौरिंगा की तो इनके पहचान आपसे जरूर मैं यहां पर जाना चाहूंगी क्योंकि यही है जो व्यक्ति को इतना जादा फाइदा दे रहा है और कुछ लोगों को तो मिल पाना ही मुश्किल हो रहा है अगर आप मुझसे कहें कि असली दूद की पहचान करो तो भी नहीं होती शेहद में भी लोग जो नकल बनाने वाले हैं बहुत बिल्कुल मतलब असल ज़र भी अच्छा बना देते हैं दूद भी बना देते हैं गी भी बना देते हैं सबसे पहले तो पहचान जो दवाईयों की है यह कड़वा होता है काफी कड़वा होता है मतलब अगर एक चुटकी मूट में रखा लो गॉन है गम है यह तो फिर दीरे मुझ कड़वा होना शुरू हो जाता है इतना कड़वा हो जाता है दीरे-दीरे कि आदमी को ठूकना पड़ता है फिर भी ठीक नहीं होता है पानी पीता है उससे भी ठीक नहीं होता कड़वा जाती नहीं तो फिर कुछ मीठा या नमकीन खाना पड़ता है तब अगर मैं जल्दी से कुछ नहीं करूं तो मुझे परिशानी हो जाती रंग में ब्राउन होता है काला कहते है इस किस्या यह काला रंग में wordt प्राउन होता है और फिर भरोसे की जगह से लेंगे तो फाइदा मुम्किन है चलिए से के साथ कुछ और कॉलर चुड़ गए हैं बात कर लेते हैं जी नमस्कार सुफागत हैं आपका हालो जी जी नाम बताए आपसे डौट साथ बाज में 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 जी जी सवाल कीजिए आप इसकी निलर्जी आतो बेरा ठीक है इस तो डौट साथे आपको एक नस्का बताया था पिछ से बता दिता हूं देखिए धनिया, साफ, सौट और गौन मौरिंगा ये सब चीजें 100-100 ग्राम लें और आदा आदा चम्मच सुबा शाम पानी के साथ लें तो आपको फाइदा होना मुम्किन है तो चलिए हम उमीद करेंगे कि अब आपने सारी बातें यहां पर जान ली होंगी अगर कोई भी बात सुनने से आप चूग जाते हैं तो हल्प लाइन नमबर लगता चल रही हैं आप इन पर कॉन्टेक कर सकते हैं दर्श को आप लोग भी इस कारक्रम में जुड सकते हैं क्योंकि जब आप लोग अपने आपको समझेंगे अपने शरीर को समझेंगे अपने जीवन को समझेंगे तो एक बहतर उक्चार आप सभी कर सकते हैं और ऐसे घरेलून उसके आप लोगों को बताया जा रही हैं जो बहुत सरल हैं बहुत आसान हैं आप लोगों को घर में बैठे बैठे ही तो बनाने हैं बस ख्याल रखना है परहेस का जो हकीम सहाब लगतार आप लोगों को बता रही हैं मन में कोई भी संकोच आप लोगों को नहीं रखना है सिर्फ जुड़ना है हमारे साथ कोशिश हमारी यही रहती है कि सभी कॉलर से यहां पे खुलके बात की जाए उन्हें सही उपचार बताया जाए लेकिन अगर आप लोग का कारक्र में कॉल नहीं लग पाता है तो हेल्प क्लाए नंबर पे आप कांट् expedition कर सकते हैं दोई रोग बड़े हैं एक तो यह के हमारा पेट मैं कोई रोग नहीं होना चाहिए गैस खांब खुत्टी डिवर्प्जा वगहरा वगहरा हमें जो है पेट साफ रहना चाहिए और एक हमें नजला जुकाम नहीं होना चाहिए छीके नहीं आनी चाहिए अब क्योंकि ये पता चला है लोगों को हलाकि मैं तो शुरू से कहता हूँ के देखिए हमारे अंदर जो एक शक्ती है पर वाले ने दिये सब को तो वो शक्ती ऐसी है जो बीमारियों से लड़ती है हमें पता भी ने चलता वो हमारे खून में है अब गाओं वाले कहते हैं कि खून में सर्दी है तो ये जो खून की सर्दी है जो लोग जरा सी हवा चलने से जरा सा छोका लगने से शीकने लगते हैं ये बड़े कमजोर हैं और इनमें इम्यूनिटी की कमी होती है इम्यूनिटी हर शख्स में ज़रुत के मताबिक होनी ही चाहिए और मौजूदा वक्त में तो पूरी दुनिया को इसकी ज़रुत पड़ गई जबके यूनानी हमेशा से इस शक्ति के बारे में जो हम कुट मुदाफियत कहते हैं या को लगातार पांच-छे महीनें इस्तिमाल करें सभी बनाते हैं हम भी बनाते हैं और गरेलनस के भी बताते हैं जिसको जो चाहिए वो इस वक्त बहुत जरूरी है कि हम अपनी रोग पिति रोदक श्यम्ता को बढ़ा ले कॉलर है सना हुसेन हमारे साथ स्वागत है सना आपक जी असलाव अलेपर जी वालेशलाम जी जी सना जी मैं आपका टी के खा रही हूं अच्छा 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 यह बताए तबियत आपकी कुछ बहतर हुए आपको तो अभी तक मुकमल फाइदा हो जाना चाहिए इसलिए मैं सबसे कहता हूँ कि चाहे दवा न खाएं वो बगए दवा के भी ठीक हो सकते लेकिन घर में वेस्टन ट्वाइलेश जरूर होना चाहिए जिनके कमर से टांगों में दर्द आता है और हर घर में तकरीबन कोई बुजर्ग होता है जो इसकी उम्र जादा होती है आप और मेरी उम्र तकरीबन यकसा है बराबर है तो आपको ये काम जरूर करना है अगर आपको ठीक होना नहीं तो बार बार दवाएं आपके उस जगा को जोड़ती हैं और आप जब वेस्टन फारीग होने के लिए जाते हैं तो उसको तोड़ देते हैं तो मैं जिम्मेदारी नहीं लेता जब तक आपके घर में वेस्टन ट्वालेट नहीं होता एक शीटी तो लगवानी है जो आपका बातरूम है उसी पर एक शीट लगवानी है बात खतम कितना पैसा लगगा हजार दो हजार रुपे लगए इतना पैसा तो आप दवाओं पर खर्च कर देते हैं तो आप यह ज़रूर करें जब आप पुरी तरह ठीक हो सकते हैं नेक्स्ट कॉलर है दिनेश भाटिया नॉड़ा से हमारे साथ वागत है आपका दोक्ताब सलाम आले कुम जी जी आदाब आदाब भाटिया साथ एक्चली में दोक्ताब मेरी जोटर हैं 16 साल की हैं जी और वो पहले चंडी कर रहती थी अब यहां नर्ड़ा शेफ्ट होगी हैं तो दोक्ताब उसके बाल अचानक ना काफी जड़ने लगते हैं बहुत बच्ची का हार्ड मॉन्स टेस्स जरूर करा लें और नस्खाभी में बता रहा हूं एक नार्यल पानी रोज पिलाएं और बच्ची काफी होना चाहिए उस बच्ची के लिए नाइडा में मिलता है और उसके बावजुद भी आप उसको ऐसा लगए कि कम पायदा है तो आद होता है और रोज आना लें कुछ हफते लेंगी तो उनको फायदा होना मुम्किन है